हमारे साथ JitinPrasada हैं, योगी सरकार में मंत्री, और आज हम इस वक्त हरदोई में हैं जहां पर वो अमित शाह के इस कार्यक्रम में शिरकत करने आए थे और अभी जन विश्वास यात्रा में हैं। आ, स्वागत है आपका यूपी तक में जितिन जी। आ, बड़ी रैली हम लोगों ने देखी अमित शाह की, किस तरीके का माहौल इस वक्त आपको दिखा?
नहीं, आप देख सकते हैं कि जनता में कितना उत्साह है और माननीय गृह मंत्री जी का यहाँ आगमन हुआ हरदोई में, और ये वो जिला है जहाँ सात सीटें थी मगर वो आठ हो गई, और अभी भी पाँच साल के कार्यकाल के बाद जो कार्य हुआ है योगी सरकार में और केंद्र सरकार में मोदी जी के नेतृत्व में जो, अ, क्रांतिकारी कदम, जैसे गंगा एक्सप्रेस भी यहाँ से, अ, निकल के जाएगा हरदोई जिले में, तो ये ऐसे ऐसे काम जो गिनाने आ जाएं, डिफेंस कॉरिडोर है, तमाम और योजनाएं जो हैं, तो जनता में भारी उत्साह दिखता है और ये दिखाता है और दर्शाता है कि जो कार्य हुए हैं केंद्र सरकार के और प्रदेश सरकार के, वो सही दिशा में हुए हैं और आने वाले समय में भी पूर्ण समर्थन जनता का मिलेगा।
ये बताइए कि, आ, इस बार आठ में आप लोग कितनी सीटें उम्मीद कर रहे हैं, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि सीधी टक्कर अखिलेश यादव से आप लोगों की होगी, आप लोगों को क्या लगता
ये सीधी हो टक्कर या कोई हो, बात उसकी नहीं है। बात ये है कि जनता फिर से पुनर्विश्वास कर रही है और कह रही है, उसके, उसमें हम लोगों के तो मैस कांटेक्ट प्रोग्राम लग रहा है और दिख रहा है कि उत्साह जो है, लोगों का जो जोश है, वो ये दर्शाता है कि जो कार्य हुआ है सरकार का, योगी सरकार का प्रदेश में और केंद्र सरकार का, वो सही दिशा में हुआ है, लोगों को, सही लाभार्थियों को योजनाओं का लाभ मिला है। और जिस पटरी पे उत्तर प्रदेश पहुंच रहा है, जहां आप देख रहे हैं एक्सप्रेसवेज का निर्माण हो रहा है, इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स हो रहे हैं, हमारे जो राष्ट्र के में जो धार्मिक आस्था के धरोहर थे, चाहे आप अयोध्या का मंदिर हो, चाहे वो, अ, काशी विश्वनाथ धाम हो, जो उनका जीर्णोद्धार हो, ये जनता की भावना के अनुरूप और सिर्फ आस्था की बात नहीं है, ये इकोनॉमिक एक्टिविटी को भी उत्तर प्रदेश में जन्म देगा, जहां रोजगार से लेके लोगों के आमदनी के जरिए बढ़ेंगे।
है? एक सवाल इस वक्त बहुत चर्चा में है और वो ये कि ब्राह्मणों की एक नाराजगी है। बाकायदा एक मीटिंग भी की गई, धर्मेंद्र प्रधान के घर पर लंच पर मीटिंग हुई, कल जेपी नड्डा के यहाँ आप लोगों की मुलाकात हुई। तो कौन सी वो नाराजगी है, किस बात की वो नाराजगी है और उसका क्या सोल्यूशन?
नहीं, नाराजगी तो कहाँ से आई, किसने बनाई पता नहीं, कोई नाराजगी नहीं है। ये विपक्ष का ढकोसला है, क्योंकि उसके पास कुछ, विपक्ष के पास कुछ कहने के लिए है नहीं, कोई आधार उनके पास है नहीं कि वो सही मायने में किसी बात पे भी उंगली उठा दें। तो इधर उधर की जो बातें और अफवाहें हैं, किसी तरीके का कोई भी ब्राह्मणों में संतोष नहीं, ये मैं कह रहा हूं और मैंने देखा है अपनी आंखों से, और मैं दावे के साथ कह सकता हूं आने वाले चुनाव में ब्राह्मण समाज का पूर्ण समर्थन भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा।
लेकिन उसमें कमेटी बनाई गई है क्या? ऐसा चार लोगों की कमेटी बनाई गई है जो भ्रम की स्थिति पैदा हुई है, या जो दूसरी पार्टियां उन्हें अपने अपने तरफ कर रही हैं उन्हें बीजेपी अपने तरफ वापस लेने के मूड?
नहीं, नहीं, ऐसा है ना, कोई कमेटियां हैं, कार्यक्रम हैं, लोगों से मिलने के योजनाएं हैं, जैसे ये रथ यात्रा चल रही है, तमाम और हमारी पार्टी की तरफ से चल रही हैं। और मैं इतना कह सकता हूं कि ब्राह्मण समाज को किसी की जरूरत नहीं है, उसका विवेक और बुद्धि और वो उससे फैसला लेता है। और आप देखिएगा आने वाले समय में पूर्ण, अ, उनका समर्थन, अ, भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा। धन्यवाद।
एक सवाल, एक सवाल आखिर में सवाल ले लीजिए, वो ये कि आप आ, आ, ये बताइए कि प्रियंका गांधी बहुत एक्टिव हैं और कांग्रेस के बारे में आपसे बेहतर कोई बता नहीं पाएगा। कांग प्रियंका गांधी एक्टिव हैं, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, ऐसे कार्यक्रम लेकर के आ रही हैं। झांसी में भीड़ दिखाई दी, लखनऊ में भीड़ दिखाई दी। आपको क्या लगता है कि कांग्रेस की क्या स्थिति है और इसी इलाके में खास करके जहां पर अजय मिश्रा टेनी को लेकर के इतनी बातें हुई, ये आप ही लोगों का इलाका है, क्या कहेंगे?
नहीं, मैं पहले भी कह चुका हूं, जहां तक कांग्रेस पार्टी का सवाल है, मैंने देखा है और मैं कह सकता हूं कि समय के साथ जो दूरियां हैं जनता और पार्टी के बीच वो बहुत बढ़ चुकी हैं और अभी पार्टी में वो ना विचार हैं और ना वो, अ, अ, उनके प्रोग्राम्स हैं जिससे जनता के प्रति वो कोई अपना पेट बना सकें, और बहुत दूरियां हो चुकी हैं। मैं इतना ही कहना चाहूँगा। धन्यवाद।
बहुत धन्यवाद। तो हमारे साथ थे जितिन प्रसाद, साफ साफ कह रहे हैं कि ब्राह्मणों की कोई नाराजगी नहीं है और दूसरी तरफ ये भी कह रहे हैं कि प्रियंका गांधी के आने के बावजूद भी कांग्रेस का कोई कनेक्ट लोगों के साथ नहीं बचा है। यूपी तक के लिए हरदोई से कुमार अभिषेक।